क्या आपको भी scalping trading बहुत पसंद है बट आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आता है साइकोलॉजी का, आप लाइव मार्केट में बड़ा ट्रेड कैप्चर नहीं कर पाते हो, तो ये वीडियो आपके लिए। दूसरा ये वीडियो उनके लिए है जो पहली बार इस मार्केट में आ रहे हो, ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाह रहे हो या फिर ऑप्शन बाइंग करना चाह रहे हो। साथ में आपको प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि आप जब भी बाई करते हो आप दो पॉइंट चार पॉइंट लेकर चले जाते हो, बट कहीं ना कहीं मार्केट बहुत बड़ा मोमेंटम करता है, आप फोमो के अंदर आ जाते हो कि मैं यहाँ पे मिस कैसे कर दिया, फिर आपके अंदर ग्रीड आता है, आपका साइकोलॉजी खराब होता है। मैं लाइव स्ट्रीम में जो ट्रेड दिखाया था, लाइव स्ट्रीम में जो बताया था, आप जाकर यूट्यूब पे चेक कर सकते हो। जो ट्रेड आपको यहाँ पे दिख रहा हो सब कुछ हमने लाइव स्ट्रीम में दिखाया था। मैं पूरा साइकोलॉजी के साथ एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि कैसे हम लोग लाइव स्ट्रीम में भी बड़ा ट्रेड कैप्चर किए थे छोटा स्टॉप लॉस के साथ। यहाँ पे देखोगे बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस में हमें कितना मिला, दो सौ दो सौ चौदह पॉइंट मिला। और यहाँ देखोगे तो पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस में हमें साढ़े चार सौ पॉइंट और यहाँ पे पैंतीस पॉइंट का स्टॉप लॉस में हमें साढ़े तीन सौ पॉइंट। सारा कुछ लाइव स्ट्रीम में कैप्चर है, आप जाकर चेक कर सकते हो। लाइव स्ट्रीम, आज का लाइव स्ट्रीम में सब कुछ कैप्चर है। मैं आपको आज मैं बताने वाला हूँ कि one minute scalping, five minute scalping में आप मास्टरी कैसे कर सकते हो, कौन कौन सा चीज़ का आपको ज़रूरत होगा, परफेक्ट जगह आपका एंट्री कहाँ पे होगा, टारगेट आप कैसे डिसाइड करोगे, साथ ही साथ अगर एंट्री कर रहे हो तो वहाँ पे स्टॉप लॉस कितना छोटा होना चाहिए ताकि आपको मार्केट में डर ना लगे, पोजीशन साइजिंग बनाने में आपको प्रॉब्लम ना आए। चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगा कि यहाँ पे जो scalping पे हम लोग देखने वाले हैं ना, तो डायरेक्ट हम लोग ऐसा नहीं करेंगे चार्ट हमने ओपन किया और ट्रेड करना हमने स्टार्ट कर दिया। हम लोग यहाँ पे कुछ लॉजिक, कुछ मेथड को फॉलो करेंगे और वो मेथड क्या होगा पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो, बाद में आपको ये ना लगे कि मैं क्या बताता बताता चल रहा हूँ। सबसे पहला चीज़ हम लोग यहाँ पे क्या देखने वाले हैं, सबसे फर्स्ट चीज़ हमारा ये होगा, वीडियो का सबसे मेन थीम ये होगा कि हम लोग यहाँ पे टाइम फ्रेम यूज़ करने वाले हैं। टाइम फ्रेम जो हमारा रहेगा, पहले हम लोग फाइव मिनट में देखेंगे, उसके बाद हम लोग वन मिनट पे देखेंगे, ठीक है। दूसरा दूसरा हमारा एंट्री, एंट्री जो हम लोग लेंगे, एंट्री जो हमारा होगा वो तीन प्लेस पे होगा। कहाँ कहाँ तीन प्लेस पे होगा? एक सी पी आर के पास होगा, ठीक है, एक ई एम ए के पास होगा और एक होगा ब्रेकआउट पे या फिर ब्रेकडाउन पे। समझ गए, क्लियर है? तीन प्लेस पे बस एंट्री हम लोग कर करने वाले हैं और कहीं नहीं करेंगे। सी पी आर का सपोर्ट रेसिस्टेंस होना चाहिए, ई एम ए का सपोर्ट रेसिस्टेंस होना चाहिए और कोई भी लेवल का ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन होना चाहिए। अब आते हैं थर्ड नंबर पॉइंट पे। जो थर्ड एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या होगा कि हम लोग जहाँ पे एंट्री करेंगे उसके बाद हम लोग टी एस एल करेंगे उसमें, या फिर प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, या फिर हम लोग उसको क्या करेंगे कि तुरंत हम लोग एग्जिट कर जाएंगे, या फिर हम लोग उसमें ऐसा ट्रेल करेंगे। एग्जाम्पल समझिए कि जैसे मैं आपको बताता हूँ कि सौ पे एंट्री करके अगर मार्केट एक सौ बीस पे गया तो हमें कितना क्वांटिटी निकालना चाहिए, कि इस तरह से एंट्री करने वाले हैं। तो ये मेन चीज़, तीन चीज़ आपको फोकस करना पड़ेगा और इसमें आपका रिस्क मैनेजमेंट पे इन्वॉल्व हो जाएगा। कैसे सब कुछ होगा मैं आपको वन बाय वन चार्ट पे दिखाता हूँ। पहले मैं यहाँ पे छः तारीख में बात करूँगा, फिर फाइव पाँच तारीख के ऊपर भी आऊँगा, ठीक है। तो पहले मैं छः तारीख के बारे में कुछ आपको बताता हूँ। जैसे एग्जाम्पल समझिए, इस चार्ट को मैं क्यों रखा हूँ ताकि आपको समझाने में ईजी हो। टाइम फ्रेम पहले हम लोग फाइव मिनट चूज़ करने वाले हैं, यहाँ पे five minute time frame use है। उसके बाद एंट्री आप देखोगे सी पी आर का ब्रेकडाउन पे लेना है, ब्रेकआउट पे लेना है, या फिर हमें ई एम ए पे लेना है एंट्री, या फिर हमें ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे लेना है। अब क्वेश्चन ये आता है कि किस लेवल का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होना चाहिए। आप कोई भी सपोर्ट ड्रॉ करो, कोई भी रेसिस्टेंस ड्रॉ करो, आपका हायर टाइम फ्रेम हो लोअर टाइम फ्रेम हो, कोई मायने नहीं रखता। मायने ये रखता है कि कितना इंपॉर्टेंट लेवल है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे चार्ट पे, तो आपको क्या दिखेगा कि आज के दिन जो हमने ये वाला ट्रेड में एंटर किया था, फर्स्ट ट्रेड में, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, जो फर्स्ट ट्रेड में हमने एंटर किया था पुट में, यहाँ पे क्यों एंटर किया था, पहले हमने यहाँ पे एक ट्रेड बनाया था इधर कॉल का ट्रेड, बट हमारा कॉल का ट्रेड इधर इनिशिएट नहीं हुआ और यहाँ पे हमें पुट का ट्रेड की तरफ ध्यान देना पड़ा। क्यों ध्यान देना पड़ा, इसका सेम रीज़न है, सिंपल रीज़न है। यहाँ हमारा प्रीवियस मंथ लो था। क्वेश्चन ये आएगा प्रीवियस मंथ लो क्या होता है। जब हम लोग सी पी आर यूज़ करते हैं ना, तो सी पी आर में हमारे पास कुछ कुछ लेवल्स आते हैं। आपको मैं लेवल दिखा देता हूँ कि प्रीवियस मंथ लो जो हमारा यहाँ पे लेवल बना हुआ कितना स्ट्रांगली आज के दिन काम किया और उसको हम लोग कैसे मेथड के साथ यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ, आपके सामने मैं लगा कर दिखाता हूँ। ये सारा चीज़ मैं ऑफ कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए, मैं आपको एडवांस सी पी आर भी दिखा दूंगा, बट थोड़ा देर के लिए ऑफ करता हूँ। यहाँ से मैं जाकर मंथली में आ जाता हूँ, ठीक है। मंथली में जब आ रहा हूँ तो ये आप देख रहे हो प्रीवियस मंथ यहाँ पे लो था। अब क्वेश्चन ये आता है कि प्रीवियस मंथ लो था, इस लेवल को हम लोग इतना इंपॉर्टेंस क्यों दिए? ठीक है, सही बात है, आपका बोलना भी सही है कि हम लोग क्यों इंपॉर्टेंस दिए। अब हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। जब हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे आ रहे हैं ना, तो हमें क्या समझ में आ रहा है यहाँ पे देखिए, डेली टाइम फ्रेम पे जब आ रहे हैं तो हमें समझ में आ रहा है, एक सेकेंड देखिए, हमें समझ में यहाँ पे क्या आ रहा है कि प्रीवियस मंथ लो क्या था। यहाँ पे प्रीवियस मंथ लो जो यहाँ पे बना हुआ था वन डे टाइम फ्रेम में, ये क्या था, इसी पोजीशन से बहुत स्ट्रांगली मार्केट में एक मूव आया था, ठीक है। इसी पोजीशन से मार्केट में एक स्ट्रांगली मूव आया था और जस्ट उसके नीचे कौन सा लेवल है, कैमरीला का लेवल है। कैमरीला कौन सा लेवल है, एल थ्री, जहाँ से ये इस मंथ का नहीं है, पिछले मंथ का मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे बहुत कॉम्बिनेशन एक क्या था, ये पूरा जोन एक कॉम्बिनेशन के साथ क्या था कि बहुत अच्छा सपोर्ट का काम करने वाला था। जब आपको पता है कि सपोर्ट का काम करेगा और ब्रेक करेगा, स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस दे सकता है। जब हमें स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस देगा तो कब देगा, जब प्रीवियस मंथ लो यहाँ पे ब्रेक करेगा। इसी के अकॉर्डिंग जब फाइव मिनट में हम लोग आते हैं, ठीक है, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम पे जब हम लोग आते हैं और इधर जब देखते हैं इधर, तो कहीं ना कहीं इस कैंडल में यहाँ पे देखोगे, कहीं ना कहीं इस कैंडल में प्रीवियस मंथ का लो का ब्रेकआउट हुआ था, ब्रेकडाउन हुआ था। ब्रेकडाउन करते ही हमने क्या डायरेक्ट वहाँ पे एंट्री बना लिया? बिल्कुल नहीं। एंट्री हमने कैसे वहाँ पे बनाया वो आपको दिखाना ज़रूरी होता है। एंट्री बनाने के लिए सबसे पहले अगर आप यहाँ पे डेली सी पी आर लगाओगे तो आपको क्या दिखेगा, आप अच्छे से समझते चलना, मैं आपको बता दूंगा। देखिए डेली सी पी आर आपको क्या बता रहा, previous day high R one से मार्केट रिवर्सल ले रहा और ये सी पी आर तक आ सकता है। बीच में कोई लेवल आपका एंट्री का कोई लेवल नहीं है। क्या डे लो ब्रेकडाउन होगा, कोई लेवल नहीं है। यहाँ पे हमारा एंट्री नहीं बन रहा। तो हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा बस ट्विस्ट करना है। यहाँ पे मैं डे कर दूंगा, ठीक है, डे में चेंज कर दिया और यहाँ से सिंपल मूविंग एवरेज आपको लगाना तो लगा भी सकते हो, नहीं लगाना तो नहीं लगा सकते हो। यहाँ पे जैसे मैं इसको कन्वर्ट करता हूँ, थोड़ा मैं चार्ट बड़ा कर दूँ इसको, जैसे मैं यहाँ पे कन्वर्ट करता हूँ तो मुझे क्या दिखता है कि ऊपर से एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस आ रहा है। तो मैं क्या बोला था ग्रुप में, या फिर मैं बोलूँ लाइव स्ट्रीम में मैं क्या बोला था, मैं बोला कि कॉल बाय अगर हम लोग करना है तो जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होगा, fifty thousand five hundred twenty या फिर फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के लेवल ब्रेक नहीं होगा, हम लोग कॉल में एंट्री नहीं करेंगे। और आपको मैं दिखाता हूँ कि हमने भी कॉल का एक एंट्री बनाया था।
आपको मैं दिखाता हूँ, लेकिन हमारा एंट्री वहाँ पे ट्रिगर नहीं हुआ। आप देखो सबसे पहला ट्रेड हमने कॉल में ही बनाया था, कॉल का ट्रेड हमने यहाँ पे इनिशिएट किया, बट क्या हुआ कि इसमें एंट्री ट्रिगर नहीं हुआ। तीन सौ बीस पे हमारा एंट्री था, तीन सौ पे स्टॉप लॉस था, करंट मार्केट प्राइस तीन सौ चल रहा था और इसमें हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ। हम लोग यहाँ पे क्या बात किए कि थोड़ा रिस्की ट्रेड हो सकता है, आप देख लो रिस्की ट्रेड हो सकता है। उसके बाद हमने पुट का ट्रेड बनाया, ठीक है, पुट का ट्रेड हमने बनाया, तीन सौ बीस पे एंट्री, तीन सौ का स्टॉप लॉस। कितना पॉइंट का स्टॉप लॉस? बीस पॉइंट का। कितना पॉइंट आपके अकॉर्डिंग कितना पॉइंट हमें मिला होगा, आपको मैं नीचे दिखा देता हूँ। सारा एडवांस पेयर मैं यहाँ पे यूज़ किया हूँ, ठीक है, यहाँ पे दिखा देता हूँ। दो सौ पॉइंट हमें देखने को मिला है एक ट्रेड में, दो सौ पॉइंट सबसे फर्स्ट ट्रेड में। अब आपको मैं बताता हूँ कि दो सौ पॉइंट जो हमें मिला, क्या बस हमने प्रीवियस मंथ लो देखकर किया था? नहीं, यहाँ पे हमारे पास scalping जब भी आप करोगे ना, आपके पास कोई ना कोई ऐसा सेटअप होना चाहिए, कोई ना कोई ऐसा स्ट्रेटेजी होना चाहिए जो आपको कंफर्मेशन देगा, जो लाइव मार्केट में आपको बताएगा। ऐसा नहीं कि मार्केट बंद होने के बाद आपको बता रहा है कि इतना मोमेंटम मिल सकता था या फिर उतना मोमेंटम मिल सकता था। दूसरा चीज़, मैं लाइव स्ट्रीम में यहाँ पे जो रिप्ले बटन है ये भी ऑन करके दिखाया था, जितने लोग लाइव स्ट्रीम देखे होंगे वो लोग समझ सकते हो, बाकी आप कमेंट भी कर देना आपने देखा होगा तो। वहाँ पे मैं बताया था कैसे हमारा यहाँ पे एंट्री बनेगा और कैसे बड़ा मोमेंटम आ सकता है। उसके बाद हमने क्या देखा कि जब मार्केट इसको ब्रेक डाउन कर रहा था, ऊपर से ये पूरा हमारा level as a resistance work कर रहा था। यहाँ पे हमें समझ में आ चुका था कि कहीं ना कहीं तो ये सी पी आर तक जाने वाला है, ठीक है। उसके बाद जब मार्केट सी पी आर पे आने वाला था तो मैं एक चीज़ बोलता हूँ, सुबह ही मैं बताया था, यहाँ पे आप जो आपको एक लेवल दिख रहा होगा ये वाला six M T C P R. अब क्वेश्चन ये होगा सिर्फ six M T C P R क्या है, तो मैं क्या करूँगा सारा लेवल्स को हटा देता हूँ। अब मैं यहाँ पे आने के बाद यहाँ पर जाकर लेवल ऑन कर देता हूँ। ये क्या है, six month C P R है, इसको मैं ऑन कर दिया आपके सामने। ऑन करते ही मुझे क्या दिख रहा, एग्जैक्ट टारगेट दिया है। क्या बस आज दिया है क्या? अब आपको दिखाता हूँ बैक टेस्ट रिजल्ट। क्यों मज़ा आता लाइव ट्रेड करने में, क्यों मज़ा आता लाइव स्ट्रीम करने में, आपको अब दिखेगा। यहाँ पे आपको समझ में आने वाला है कि क्या होता है असली मज़ा। देखो ये क्या ऑन है मेरे सामने, ये मेरे सामने ऑन है सिक्स मंथ का सी पी आर। ये देख रहे हो दो हज़ार चौबीस में स्टार्ट हुआ, जुलाई में ख़त्म हो गया, जुलाई के बाद एक नया सी पी आर बना, ठीक है। उससे पहले अगर आप देखोगे यहाँ पे ये जुलाई से लेकर दिसंबर का एंड तक बना। Strong support, strong support, strong support, strong support, कहीं भी सपोर्ट रेसिस्टेंस का बात हो बहुत स्ट्रांगली ये सपोर्ट रेसिस्टेंस का काम करेगा। एक बार देखो जब ब्रेकआउट हुआ तो मार्केट में क्या हुआ, ब्रेकडाउन हुआ तो मार्केट में क्या हुआ, ठीक है। और मैं दिखाता हूँ रिजल्ट इसका, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, और मैं दिखाता हूँ आपको रिजल्ट, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो। तो यही होता है कि जब आप बैक टेस्ट करोगे, जब लाइव मार्केट में आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे मैं ट्रेड कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ। उसी के अकॉर्डिंग हमने क्या देखा था कि कल के दिन भी इतना बड़ा गैप डाउन के बाद जब मार्केट फॉल किया तो इसी लेवल पे मार्केट आया। Forty nine thousand nine eighty four market का जो हाई बना वो बना था टॉप सी पी आर। तो हमें पता था कि इस लेवल पे मार्केट आ सकता है, तो हमने क्या किया, इसको हमने फाइव मिनट पे चेंज किया। फाइव मिनट में चेंज करने के बाद सबसे फर्स्ट जो टारगेट था हमारा, हमने टारगेट बनाया इस लेवल तक।
ठीक है, इस लेवल तक हमने टारगेट बनाया। कहाँ तक टारगेट? यहाँ तक सिक्स मंथ सी पी आर तक एग्जैक्ट मार्केट वहाँ तक टारगेट दिया और मार्केट रिवर्स कर गया। जब मार्केट रिवर्स किया तो क्या हमने कॉल का ट्रेड बनाया? बिल्कुल नहीं बनाया। मैं आपको दिखाता हूँ, जब मार्केट रिवर्स किया उसके बाद हमने यहाँ पे लगाया इंडिकेटर अपना, हमें क्या पता चला? हमें पता चला कि फिर मार्केट में अगर हमें कॉल लेना है तो दो सौ के ऊपर ही कॉल लेंगे, उससे पहले कॉल नहीं बनने वाला। ठीक है, तो यहाँ पे हमने पुट का ट्रेड इनिशिएट किया, बट ये पूरे पोजीशन में यहाँ से लेकर यहाँ तक जो मार्केट है, यहाँ पे हमारा दो स्टॉप लॉस चला गया। कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस गया? हमें ट्वेंटी ट्वेंटी पॉइंट का यहाँ पे स्टॉप लॉस गया। हमें पहले कितना पॉइंट मिला था? दो सौ पॉइंट का। ठीक है, उसके बाद मैं लाइव स्ट्रीम में बोला कि अगर इन एनी केस ये जो आपको ब्लैक लाइन यहाँ पे दिख रहा है ये ब्रेक हो जाता है, छोटा से स्टॉप लॉस के साथ बहुत बड़ा टारगेट आपको मिल सकता है। बहुत छोटा स्टॉप लॉस होगा, टारगेट आपको बहुत बड़ा मिल सकता है। और मैं लाइव स्ट्रीम में आपको बताया भी था, ये भी आपको याद होगा कि यहाँ पे कम से कम आपको डेढ़ सौ पॉइंट, सौ पॉइंट, डेढ़ सौ पॉइंट आराम से मिलेगा। आपको मैं दिखाता हूँ, जब इधर हमारा लेवल ब्रेक हुआ कितना पॉइंट आपको मिला यहाँ पे, तो यहाँ पे देख लो, ब्रेक होने के बाद साढ़े चार सौ पॉइंट मिला। क्यों हुआ इतना बड़ा मोमेंटम? क्योंकि आपको अपने लेवल पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आपको एंट्री पता होना चाहिए, एग्जिट पता होना चाहिए। बात ये करता हूँ कि मैं ये जब इंडिकेटर यूज़ कर रहा हूँ, अगर आपको चाहिए तो आपको कैसे मिल सकता है, उसके लिए आपको हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। टेलीग्राम आप ज्वाइन करोगे, वहाँ पे आपको कहीं ना कहीं थर्टी फाइव प्लस our का कंटेंट भी देखने को मिल जाएगा, इसको लर्निंग के लिए आप यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ आपको एडवांस सी पी आर का इंडिकेटर मिल जाएगा और प्राइस एक्शन से लेकर एडवांस सी पी आर का पूरा डिटेल कोर्स आपको मिल जाएगा। आपको ज्वाइन करना हो लिंक इस डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। अब फिर से मैं आता हूँ यहाँ पे स्ट्रीम के ऊपर, यहाँ यूट्यूब के ऊपर। अब मैं आपको बताता हूँ एक चीज़ कि मान लीजिए कि मैं आपको एंट्री बता दिया हूँ कि कैसे हमने इंडिकेटर को यूज़ करके परफेक्ट एंट्री कर लिया, बट प्रॉब्लम क्या आता है ना कि एंट्री सब अच्छे कर लेते हैं, प्रॉब्लम आता है टी एस एल में। ठीक है, प्रॉब्लम आता है टी एस एल में। प्रॉब्लम और कहाँ पे आता है, एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। प्रॉब्लम आता है कि आपको मूविंग एवरेज हो या फिर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हो या फिर मूविंग एवरेज ऐसा हो कि जो आप मान लीजिए कि तीन मूविंग एवरेज यूज़ करो, दो मूविंग एवरेज यूज़ कर रहे हो, आपको तब तक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा जब तक आप लाइव मार्केट में देखोगे। ठीक है, लाइव मार्केट में जब तक नहीं देखो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। अब मैं बताता हूँ कि मान लीजिए कि यहाँ पे किसी ने ट्रेड किया होगा और अगर जो हर वीडियो मैं यूज़ करता हूँ eight thirteen twenty one E M A, अगर इस ई एम ए को आप चार्ट पे लगाते तो आपका एंट्री कहाँ पे मिलता और और स्टॉप लॉस कहाँ पे रहता और कितना बड़ा टारगेट मिलता, क्या छोटा स्टॉप लॉस बनता या फिर नहीं बनता। सेम चीज़ मैं लाइव स्ट्रीम में बताया था स्पॉट स्पॉट चार्ट के साथ भी और प्रीमियम चार्ट के साथ भी, वहाँ पे आप जाकर देख सकते हो। बाकी यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। मान लीजिए मार्केट यहाँ से ब्रेकडाउन हो रहा है, प्राइस कहाँ पे चल रहा है, फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड के पास। ठीक है, तो मैं फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड का पुट का यहाँ पे चार्ट ओपन कर लेता हूँ बैंक निफ्टी में। ठीक है, यहाँ पे मैं जाता हूँ ऑप्शन चेन में, फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड का चार्ट में पुट का यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद तीन यहाँ पे ई एम ए लगाना है ना, तो इसको एक बार कॉपी कर लिया जाए, पेस्ट।
एल I, इसको मैं कर देता हूँ थर्टीन, ब्लैक थर्टीन, ठीक है। तीन अपना ई एम ए हो गया। अब अपना एंट्री कहाँ पे था, कौन सा कैंडल पे एंट्री था, सबसे पहले मैं इधर आऊँगा। मुझे दिख रहा है कि ये इनसाइड कैंडल जो बना हुआ है, यहाँ पे इनसाइड कैंडल जो बना है, इसके बाद हमारा यहाँ पे एंट्री बना हुआ है, ठीक है। इस इनसाइड कैंडल के बाद हमारा एंट्री बना हुआ है। इसी पोजीशन पे मैं चलता हूँ चार्ट पे, यहाँ पे इनसाइड कैंडल बना हुआ है, इसके बाद हमारा यहाँ पे एंट्री बनता है इस पोजीशन पे। मैं कैंडल को यहाँ पे लाता हूँ, एरो को यहाँ पे लाता हूँ, जहाँ पे एक कैंडल बना हुआ है। या आपको ये कुछ दिख रहा है यहाँ पे एंट्री आपका बनता हुआ। थोड़ा मैं चार्ट बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। चार्ट में थोड़ा बड़ा कर दिया आप आप लोग के लिए। ये प्लेस पे आप ध्यान देना, ठीक है। मैं एरो ला रहा हूँ फिर से, एरो में लाया यहाँ पे, ये प्लेस पे आप ध्यान दिए। एंट्री आपका कहाँ पे बन रहा है आप देखो बस। यहाँ पे मैं गया लॉन्ग, इस कैंडल के ऊपर एंट्री, स्टॉप लॉस कितना मुझे चाहिए, बीस पॉइंट का, बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस। टारगेट कितना रहेगा, मिनिमम सी पी आर तक का, एक सौ चालीस पॉइंट का टारगेट बना या फिर नहीं बना। क्या आपको डरने का ज़रूरत है ट्रेड में? क्या आपके पास कुछ ऐसा रीज़न था जहाँ पे आपको डर लगे? तीन ई एम ए है और ई एम ए का हमेशा कॉन्सेप्ट ये रहता है कि जितना ये वाइड होता जाएगा उतना ही स्ट्रांग होता जाएगा, ठीक है। आप देखोगे इतना ज़्यादा ये वाइड हो गया था कि कोई भी कैंडल को नीचे, अच्छा सा रेड कैंडल को नीचे क्लोज नहीं होने दिया, ठीक है। एक भी ई एम ए के नीचे कोई भी कैंडल को क्लोज होने का मौका नहीं मिला, इतना ये स्ट्रांग था। अब सोचो कि अगर आप सी पी आर का टारगेट लेते तो आपको एक सौ चालीस पॉइंट मिलता बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस के साथ, तो आपको टी एस एल में प्रॉब्लम नहीं आया, आपको सेटअप में प्रॉब्लम नहीं आया। अब बात क्या आता है कि आप लोग को दिक्कत क्या होता है कि आप लोग लाइव मार्केट में देख नहीं पाते हो कि सही जगह पे एंट्री कैसे करना चाहिए। थोड़ा सा अगर आपको और प्रॉब्लम हो रहा है एंट्री समझने में, आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जिसको आप यूज़ कर सकते हो, जो कि हम लोग यूज़ करते हैं A D X. A D X आप ऊपर का जो इंडिकेटर देख रहे हो उसको हम लोग ए डी एक्स बोलते हैं। आपको मैं थोड़ा बताता हूँ। ये जो ब्लैक लाइन है इसको हम लोग ए डी एक्स बोलते हैं, रेड लाइन को plus D I minus D I बोलते हैं और ग्रीन लाइन को प्लस डी आई बोलते हैं। अब क्या होता है इसमें कि जो भी मार्केट में ऊपर जाना होगा, अगर कॉल का प्रीमियम को ऊपर जाना होगा तो ग्रीन लाइन को ऊपर जाना पड़ेगा, पुट का प्रीमियम को ऊपर जाना होगा तो रेड लाइन को ऊपर जाना पड़ेगा, ठीक है। और अगर मार्केट को ओवरऑल मोमेंटम करना होगा तो ब्लैक लाइन को ऊपर जाना होगा। जब तक ब्लैक लाइन फॉलिंग है तब तक कोई मोमेंटम नहीं आएगा। अब आपको मैं एग्जैक्ट दिखा देता हूँ लाइव मार्केट में, आपके सामने मैं दिखा देता हूँ अभी कि कैसे मार्केट यहाँ पे वर्क करता है और कैसे आपको ट्रेड देता है। एग्जाम्पल समझिए, यहाँ पे मार्केट क्या करता है, यहाँ से इस पोजीशन से, ठीक है। आप देखोगे क्या हुआ, यहाँ पे क्रॉसओवर होता है, क्रॉसओवर होने के बाद क्या हुआ, रेड ऊपर चला गया, ग्रीन नीचे आ गया, इतना बड़ा मोमेंटम आया पुट में, ठीक है। पुट में जब ऑलरेडी मोमेंटम आ चुका है उसके बाद क्या हुआ, फिर से मैं वर्टिकल लाइन लेता हूँ और यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ।
ठीक है, यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। क्या आपको दिख रहा है? Red line sorry black line नीचे जा रहा है, ग्रीन लाइन नीचे जा रहा है, रेड लाइन नीचे जा रहा है, मतलब तीनों का प्रीमियम, मतलब दोनों का प्रीमियम गिर रहा है, कॉल का भी पुट का भी। आप इतना दूर देखो कुछ नहीं हुआ, ठीक है, पूरा साइड में। उसके बाद आप देखो यहाँ से ऊपर जाने लगा, यहाँ पे ऊपर गया, रेड ऊपर है, ग्रीन नीचे जाने लगा। आप यहाँ पे प्रीमियम देखो, पुट का प्रीमियम इंक्रीज हुआ, इतना चला गया। उसके बाद देखो यहाँ से ए डी एक्स फॉल होने लगा, माइनस डी आई फॉल होने लगा और प्लस डी आई इंक्रीज होने लगा। तो क्या हुआ, प्रीमियम कहीं ना कहीं पुट का प्रीमियम यहाँ से डिक्रीज होने लगा। और ये सेटअप आप as a option buyer use कर सकते हो, as a option sellers use कर सकते हो। हर लोग आप यूज़ करोगे तो आपको प्रॉफिट यहाँ पे मिलता दिखेगा। अब बात ये आता है कि हमने तो फाइव मिनट पे बात कर लिया, हमने एंट्री भी देख लिया। मैं आपको वन मिनट पे सेटअप बताता हूँ, ठीक है। वन मिनट पे कैसे आप ट्रेड करोगे, छोटा सा स्टॉप लॉस बनेगा। मैं निफ्टी का चार्ट ओपन कर लेता हूँ, निफ्टी में वन मिनट में समझा देता हूँ आपको। मैं यहाँ पे one minute time frame open कर लिया, ठीक है। जो यहाँ पे मैं एंट्री बनाया था, यहाँ पे जो मैं एंट्री बनाया था उसका चार्ट आप देखो एक बार, एक बार आप इस चार्ट देखो, आपको समझ में आएगा। पहले मार्केट क्या करता है, पहले मार्केट डे हाई के पास कहीं ना कहीं डबल टॉप टाइप पैटर्न बनाने का कोशिश करता है। जब ये पैटर्न बनता है वन मिनट टाइम फ्रेम में, हम लोग क्या ध्यान रखते हैं कि हम लोग यहाँ पे पुट का एंट्री करेंगे। हमने यहाँ पे पुट का एंट्री करके ये पोजीशन बनाया था, बट मैं ये सेटअप का बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे हम लोग कैसे यहाँ पे एंट्री करते हैं वन मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग। तो आप देखो, कभी भी मार्केट को ऊपर जाना होता है तो मार्केट ऐसे ऊपर जाता है, कभी मार्केट को नीचे होता है तो मार्केट ऐसे नीचे आएगा, साइड में रहेगा तो ऐसे जाएगा। अब यहाँ का मोमेंटम आप देखो, ये हाई हुआ, सेकेंड हाई ये हुआ, थर्ड हाई ये हुआ, फोर्थ हाई ये हुआ, फिफ्थ हाई ये हुआ, सिक्स्थ हाई ये हुआ। क्या कोई भी अपने हाई को ब्रेक किया? नहीं। मतलब क्या मार्केट बुलिश है? बिल्कुल नहीं, मार्केट बुलिश नहीं है, इतना मुझे समझ में आ गया। देखते हैं क्या मार्केट बेरिश है। जब मार्केट बेरिश रहता है तो अपना लो ब्रेक करता चलता है, ये लो रहा, फिर ये लो रहा, फिर ये लो रहा, ये लो रहा, लो रहा, लो रहा। मार्केट क्या किया, लो को ब्रेक किया क्या? नहीं। मार्केट कहीं ना कहीं देखा जाए तो लो को ब्रेक नहीं किया। मतलब यहाँ से यहाँ तक मार्केट ना हाई को ब्रेक किया ना लो को ब्रेक किया। बट हमें एक चीज़ समझ में आ रहा था कि लो कहीं ना कहीं एक पोजीशन पे रुका हुआ, ठीक है, लो कहीं ना कहीं एक पोजीशन पे रुका हुआ और हाई जो है वो धीरे धीरे नीचे आ रहा, हाई नीचे होते जा रहा। मतलब मान लीजिए कोई भी स्टॉक अगर प्राइस सौ रुपया, वो नाइन्टी एट पे आ गया, नाइन्टी सिक्स पे आ गया, नाइन्टी फाइव पे आ गया, नाइन्टी फोर, नाइन्टी टू, तो आपको ये तो समझ में आ रहा ना कि प्राइस अगर मान लीजिए कि नाइन्टी का लेवल ब्रेक किया तो बहुत बड़ा फॉल कर सकता है। उसी के तरह जब हमने यहाँ पे एंट्री बनाया तो मैं क्या बोला कि अगर मार्केट यहाँ पे आएगा तो आप टारगेट ले सकते हो, और इन एनी सिनारियो ये लेवल अगर ब्रेक कर देता है मार्केट तो बहुत बड़ा फॉल आपको देखने को मिलेगा। जो आपके सामने रिजल्ट है आप देख रहे हो कितना बड़ा फॉल देखने को मार्केट में मिला। क्यों ये हुआ? क्योंकि हमारे पास सेटअप है, हमारे पास लॉजिक है। कुछ लोग का बोलना ये होगा कि फॉलिंग मार्केट है, कोई भी मार्केट पकड़ लेता है। सर फॉलिंग मार्केट का बात नहीं है, मार्केट जब साइडवे है ना, मैं साइडवे के ऊपर कम से कम सौ वीडियो बना चुका अपना यूट्यूब पे, आप चेक कर लेना जाकर।
साइडवे मार्केट के ऊपर मैं सौ वीडियो बना चुका हूँ और अपना इंडिकेटर यूज़ करके, प्राइस एक्शन यूज़ करके मैं बताया हूँ कैसे हमने ट्रेड बनाया, कैसे आप लोग ट्रेड कर सकते थे। अब क्वेश्चन ये आता है रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर कि आपको डर क्यों लगता है ट्रेड करने के टाइम। आपको डर इसलिए लगता है कि आपका जो पोजीशन साइजिंग होता है वो परफेक्ट नहीं होता। एग्जाम्पल समझो कि अगर आपके पास एक लाख रुपए है, ठीक है, और किसी ट्रेड में आपका बीस रुपये का लॉस होने वाला है, क्या आपको डर लगेगा? क्या तो कभी डर नहीं लगेगा। आपके पास मान लीजिए कि दस हज़ार रुपये, ठीक है, आपके पास दस हज़ार रुपये, आपका एक रुपये दो रुपये का लॉस होने वाला है, क्या आपको डर लगेगा? कभी डर नहीं लगेगा। इसका मतलब क्या समझ रहे हो आप कि आपको डर क्यों लग रहा है? क्योंकि आपके पास दस हज़ार का कैपिटल है, वहाँ पे आप देख रहे हो कि पाँच हज़ार लॉस हो सकता है, आठ हज़ार लॉस हो सकता है, दस हज़ार रुपये लॉस हो सकता है। आपको डर इसलिए लग रहा है। आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, क्वांटिटी आप कितना बाई करोगे जितना आप लॉस सह सकते हो। मान लो कि आप एक हज़ार का लॉस सह सकते हो, और सहने का मतलब ये नहीं होता कि आपके पास दस हज़ार का कैपिटल हो और आप सोचो कि हाँ पाँच हज़ार मैं सह लूँगा कोई दिक्कत नहीं, ऐसा नहीं होता। आप अपना कैपिटल के अकॉर्डिंग ट्रेड करोगे, रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करोगे तभी ट्रेड कर पाओगे। और स्कैल्प इतना अच्छा तरीका है ना, इस इतना अच्छा तरीका है, जैसे लाइव स्ट्रीम में बताया था। फिर निफ्टी का चार्ट मैं आपको दिखाता हूँ कि छोटा मोमेंटम में कैसा बड़ा टारगेट मिलता है और बड़ा ट्रेड मिलता है। यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको फिर निफ्टी में, फिर निफ्टी में मैं प्रीवियस डे लो को मार्क किया था, ठीक है, फिफ्टीन मिनट में मैं आ जाता हूँ। फिर निफ्टी में प्रीवियस डे लो को मार्क किया था, ये कैंडल को, इस कैंडल को। अब यहाँ पे मैं वन मिनट टाइम फ्रेम पे आ जाता हूँ। मेरा व्यू था कि अगर एक बार ये ब्रेक होता है, ठीक है, यहाँ पे एक बार अगर ये ब्रेक होता है तो मैं यहाँ पे बड़ा क्वांटिटी डालूंगा। ये तीन ट्रेड में ही मैं बड़ा प्रॉफिट लेकर मार्केट से निकल गया। तीन ट्रेड में लाइव स्ट्रीम में बताया भी था कहाँ पे एंट्री में किया, कहाँ पे मैं एग्जिट किया हूँ। तीस सेकंड का, चालीस सेकंड का ट्रेड था, इतना बड़ा प्रॉफिट लेकर मैं निकल गया। क्यों? क्योंकि पूरा ट्रेड का आपको वेट ही नहीं करना। अगर आप स्कैल्प कर रहे हो, सही जगह एंट्री कर रहे हो, तो पूरा ट्रेड का आपको वेट नहीं करना। आप ये नहीं देखोगे कि मार्केट ऊपर जाएगा फिर मार्केट नीचे आएगा, मैं क्वांटिटी इंक्रीज करूँगा डिक्रीज करूँगा, इतना टाइम नहीं रहता है। स्कैल्प आप कर रहे हो तीस सेकेंड, चालीस सेकेंड, पचास सेकेंड, अगर अच्छा मोमेंटम आ जाता है, कुछ ऐसा कैंडल बन जाता है जो प्राइस अभी बीस रुपये पे चल रहा है, वो प्राइस अगर साठ रुपये चला गया, अस्सी रुपये चला गया, आपको क्या चाहिए? आराम से एग्जिट करो, एंजॉय करो। इसलिए आपको सही स्कैल्प सेटअप के लिए जो मैं रूल्स रेगुलेशन बताया वो फॉलो करना पड़ेगा। सबसे पहला, आप मूविंग एवरेज यूज़ करो, डी सी पी आर use करो, पेमा यूज़ करो, कुछ भी यूज़ करो, हमारा इंडिकेटर यूज़ करो या फिर अपना कुछ भी यूज़ करो। एग्जैक्ट जगह पे एंट्री होना चाहिए और एग्जैक्ट जगह क्या होता है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, तो मैं दिखा देता हूँ जो सबसे पहले मैंने लिखा था। एग्जैक्ट जगह आपके लिए वो होगा, जैसे कि मान लीजिए कि आप सी पी आर के ऊपर एंट्री करने वाले, सी पी आर पे आप ट्रेड करते हो, तो या तो आप सी पी आर का ब्रेकआउट ट्रेड करोगे, या तो सी पी आर का रिवर्सल ट्रेड करोगे, या तो सी पी आर का बाउंस ट्रेड करोगे। तीन ट्रेड से ज़्यादा सी पी आर का आपका नहीं होना चाहिए। आप अगर previous day high previous day low S one को मानते हो, इसके अकॉर्डिंग ट्रेड करते हो, previous day high previous day low S one का भी तीन ट्रेड करोगे, या तो ब्रेकआउट या तो ब्रेकडाउन ब्रेकडाउन या तो reversal. Same previous day high R one का भी तीन trade, previous previous day high R one पे कोई कैंडल सपोर्ट ले रहा तब ले, ले सकते हो, ब्रेकडाउन कर रहा तब कर सकते हो, ब्रेकआउट कर रहा तब कर सकते हो। हर जगह पे तीन तीन ट्रेड, बीच में आपको घुसना ही नहीं है, बीच में आपको दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये तीनों पोजीशन है, अगर वहाँ पे सेटअप मिलेगा बड़ा ट्रेड मिलेगा। सेम वैसे ही अगर मान लीजिए ये मेरा मूविंग एवरेज है, अगर कैंडल यहाँ पे मैं एंटर नहीं करूँगा, कैंडल यहाँ पे आएगा तब मैं एंटर करूँगा, कैंडल यहाँ पे आएगा तब मैं एंटर करूँगा, क्योंकि यहाँ से अगर मार्केट पुल बैक भी लेने की कोशिश करेगा तो कम से कम सौ पॉइंट का एस एल जाएगा। क्या मैं दूंगा क्या? बिल्कुल नहीं। यहाँ पे मैं एंट्री करके दो रुपये दस रुपये का एस एल रख सकता हूँ, पंद्रह रुपये का एस एल रख सकता हूँ। तो इसीलिए आपको परफेक्ट एंट्री पता होना चाहिए, कहीं पे भी हवा में एंटर नहीं करना चाहिए। तो I think मैं आपको समझा समझा चुका हूँ कैसे आप एंट्री कर सकते हो। बाकी अगर कोई भी प्रॉब्लम आए तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो, और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.